हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि बिहार D.El.Ed के लिए सोशल साइंस प्लस साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर 3 लेके आए हुए हैं, जो डेली आपको 50 एमसीक्यू का ये सेट दिया जाता है। तो आज की सेट को कंप्लीट जरूर सॉल्व कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस लेक्चर को कंप्लीट जरूर कवर कीजिएगा फ्रेंड। अगर अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। आइए फर्स्ट क्वेश्चन है कि हरे विट्रियल का रासायनिक नाम क्या होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में ये हो जाएंगे फेरस सल्फेट होता है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्या होता है? फेरस सल्फेट होता है। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है पेट्रोलियम डैश का मिश्रण है। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे हाइड्रोकार्बन का मिश्रण है पेट्रोलियम, ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है धातुएं किसी अन्य धातु से टकराने पर बजने वाली ध्वनि उत्पन्न करती है क्योंकि वे डैश हैं। तो ये क्या है? ध्वनिक है, सी राइट आंसर रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत में बीमा उद्योग के व्यवस्थित विकास को विनियमित करने और बढ़ावा देने और सुनिश्चित करने के लिए कौन सा निकाय जिम्मेदार है फ्रेंड? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे I R D A I है, जिसे हम सभी भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि पी एस एल वी का क्या अर्थ है? चलिए क्वेश्चन 5 के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। पी एस एल वी का क्या अर्थ है? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल है, इसका पूरा अर्थ याद रखिएगा आप सभी। पी पी एस एल वी का पूर्ण रूप क्या है? Polar satellite launching vehicle. Option में ए राइट आंसर रहेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस I N C के निम्नलिखित में से किस शस्त्र में पहली बार राष्ट्रीय गान गाया गया था? देखिए I N C की जो स्थापना हुई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में। किसके द्वारा किया गया था? ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। और किस शस्त्र में पहली बार राष्ट्रीय गान गाया गया था? तो 1911 के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो पहली बार राष्ट्रीय गान कब गाया गया था? तो 1911 में कोलकाता अधिवेशन में। तो याद रखिएगा ऑप्शन में ए राइट आंसर है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन करते हैं question 7, the white tiger उपन्यास किसने लिखा है? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे अरविंद अडिगा ने। देखिए अरविंद अडिगा की ये उपन्यास है the white tiger, इसका प्रकाशन कब हुआ था? तो याद रखिएगा 2008 में, 2008 में इसका प्रकाशन किया गया था।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में डैश है। राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे पांच अस्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य होता है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में, याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? तो पांच अस्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि रेगिस्तान में यात्रियों को अक्सर पानी की एक सीट का ऑप्टिकल भ्रम होता है जहां वास्तव में कोई भी मौजूद नहीं होता है, ये क्या है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे, इसे हम सभी मृग मरीचिका कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में सी राइट आंसर है जाएंगे। देखिए ये किस कारण होता है, तो याद रखिएगा आप सभी, ये प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है, जो कि ज्यादातर रेगिस्तान में ये देखने को मिलता है हमें। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि सहसंयोजक बंधन दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के सभाजन से बनता है ताकि दोनों पूरी तरह से भरे हुए डैश कोश को प्राप्त कर सके, तो ये बाह्यतम कोश को प्राप्त कर सके, यानी ऑप्शन में ए इसका राइट आंसर रहेंगे फ्रेंड, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक तत्व का एक नाम और डैश होता है। देखिए क्वेश्चन का लेवल देख के आपको पता चल गया फ्रेंड किस प्रकार से क्वेश्चन को सेट किया गया है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। राइट आंसर ऑप्शन में ये हो जाएंगे एक अद्वितीय रासायनिक प्रतीक है, ध्यान रखिएगा प्रत्येक तत्व का एक नाम और एक अद्वितीय रासायनिक प्रतीक होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बने कि एक संसदीय प्रणाली में विधायी, न्यायी और आपातकालीन शक्तियों का प्रयोग वास्तव में राष्ट्रपति द्वारा किसकी सलाह पर ही किया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे मंत्री परिषद की सलाह पर किया जाता है। ऑप्शन में ए करेक्ट आंसर रहेंगे। देखिए समय आपके पास बहुत कम बचा हुआ है और ये समय प्रॉपर आप पढ़ाई में लगाइए अगर सिलेक्शन चाहते हैं, क्योंकि सिलेक्शन ऐसे नहीं मिलता, सिलेक्शन के लिए मेहनत करना पड़ता है। एग्जाम निकालना है तो मेहनत करना पड़ेगा आपको। चाय और कॉफ़ी भारत में किस श्रेणी की फसल के अंतर्गत आता है फ्रेंड? राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे रोपण फसल के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा आप सभी। देखिए चाय और कॉफी जो है ये रोपण फसल के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि प्रथम पंचवर्षीय योजना डैश में भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था को गरीबी के चक्र से बाहर निकालने की कोशिश की थी। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना जो था वो क्या था, इसका टाइम पीरियड अवधि क्या था?
राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। ध्यान रखिएगा पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चला था पहली पंचवर्षीय योजना, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा विटामिन रक्त के थक्के के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम को सक्रिय करता है? राइट आंसर ऑप्शन में डी जाएंगे विटामिन के करता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। Option number D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि सरकार का वह अंग जो मुख्य रूप से कार्यान्वयन और प्रशासन के कार्यों को देखता है डैश कहलाता है। राइट आंसर ऑप्शन में डी जाएंगे, इसे हम सभी कार्यपालिका कहते हैं। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का पुराना नाम क्या था? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान ट्राम्बे, इसका पुराना नाम था, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए इसकी स्थापना जो हुआ था वो किसके द्वारा किया गया था? तो होमी जहांगीर भाभा के द्वारा किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। तो ये डेट को याद रखिएगा। और स्थापना किसने किया था तो ये चीज को याद रखिएगा, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि निम्नलिखित में से कौन भारत का मरुस्थल नहीं है? चलिए बताएंगे इनमें से कौन भारत का मरुस्थल नहीं है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। तो देखिए सिंधु घाटी का मरुस्थल ये क्या है? भारत का मरुस्थल नहीं है, ध्यान रखिएगा। सिंधु घाटी क्या था? तो ये एक पुरानी सभ्यता, प्राचीन सभ्यता थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। कच्छ का रण, थार मरुस्थल, बाकी बात जो ये सभी हैं वो क्या है आपका मरुस्थल क्षेत्र है। सिंधु घाटी सभ्यता कोई मरुस्थल क्षेत्र नहीं था। अगला क्वेश्चन देखिए, विटीकल्चर किससे संबंधित है? राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे अंगूर की खेती से संबंधित है, फ्रेंड याद रखिएगा। विटीकल्चर में किसका खेती करते हैं? तो अंगूर की खेती करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि यदि लोगों को संसाधन के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता है तो वे अर्थव्यवस्था के लिए स्वाभाविक रूप से डैश के रूप में प्रकट होते हैं। तो ये किस रूप में प्रकट होते हैं फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे दायित्व के रूप में प्रकट होते हैं। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे ऊंचा वृक्ष है? इनमें से कौन सा सबसे ऊंचा वृक्ष है विश्व का? राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे रेडवुड। फिर रेडवुड जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा वृक्ष है।
अगला क्वेश्चन है, किसके खिलाफ गांधी जी का अभियान प्रेस की ब्रिटिश सेंसरशिप और बिना मुकदमे के नजरबंदी के जवाब में था? Right answer option number D हो जाएंगे रॉलेट एक्ट के खिलाफ। ध्यान रखिएगा आप सभी, रॉलेट एक्ट को काला कानून भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि मरुस्थलीकरण और सूखे से निपटने के लिए विश्व दिवस किस दिन मनाया जाता है? Right answer option number D हो जाएंगे 17 जून को। फ्रेंड 17 जून को हर एक वर्ष जो है कि मरुस्थलीकरण विश्व दिवस मनाया जाता है, जिसे हम सभी सूखा दिवस भी कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विमुद्रीकरण की घोषणा की गई थी फ्रेंड। राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे 8 नवंबर 2016 को की गई थी। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन ये बने कि निम्नलिखित में से किस कंपनी ने 2005 में पर्सनल कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया था? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे आईबीएम ने। देखिए आईबीएम कंपनी ने 2005 में जो कि पर्सनल कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया था। बाकी बात डेल, एसर और आसूस ये सभी कंप्यूटर बना रहा था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, खान सुरक्षा विभाग भारत में किस केंद्रीय मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये श्रम और रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत आता है खान सुरक्षा विभाग। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने 2021 में बार्सिलोना ओपन टूर्नामेंट में पुरुष एकल टेनिस का खिताब जीता है? ए राइट आंसर है राफेल नडाल के द्वारा जीता गया है फ्रेंड। तो याद रखिएगा आप सभी, ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किताब उल हिंद निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? तो फ्रेंड आपसे को बताऊंगा कि किताब उल हिंद की रचना जो की गई है वो अल बरूनी के द्वारा की गई है, जो कि महमूद गजनवी के साथ में भारत आए हुए थे और इसने किताब उल हिंद की रचना की थी। ए राइट आंसर है ये महमूद गजनवी के समय का इतिहासकार था। अगला क्वेश्चन है, श्रमिक कल्याण पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे रेल मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। फ्रेंड ध्यान रखिएगा आप सभी, श्रमिक कल्याण पोर्टल, सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद शिक्षा का अधिकार देता है? तो देखिए शिक्षा का अधिकार जो दिया जाता है वह अनुच्छेद 21 ए के तहत दिया जाता है। अनुच्छेद 21 ए ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति को शिक्षा का अधिकार है। ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएंगे। तो शिक्षा का अधिकार किसमें दिया गया है? तो अनुच्छेद 21 ए में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, द लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक किसने लिखी है?
तो इसके लेखक जो हैं अमिताभ घोष से, ध्यान रखिएगा आप सभी, अमिताभ घोष के द्वारा द लिविंग माउंटेन पुस्तक लिखी गई है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मुख्य रूप से विटामिन सी का स्रोत है? चलिए बताएंगे विटामिन सी का स्रोत क्या है इनमें। देखिए विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत जो होता है वो होता है आंवला या नींबू, जो खट्टा चीज है वो जो है कि विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। तो ऑप्शन में ए हो जाएंगे टमाटर, क्योंकि टमाटर दिखेगा तो वो हल्का खट्टापन का होता है। तो ऑप्शन में ए राइट आंसर है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत टमाटर हो जाएंगे, जिससे हम सभी एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, सतलुज ब्यास नदी पर जल विद्युत परियोजना का क्या नाम है? तो इस परियोजना को हम सभी भाखड़ा नांगल परियोजना कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने भारत में सरस्वती नदी के अध्ययन के लिए एक सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति प्रमुख होगा? तो डी राइट आंसर है प्रहलाद सिंह पटेल समिति जो है कि प्रमुख होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू संबंधित है, तो ये संबंधित है पोंगल से, option number D right answer है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किसे जमैका स्प्रिंट किंग कहा जाता है? तो जमैका स्प्रिंट किंग जो कहा जाता है उसेन बोल्ट को कहा जाता है। सी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी, उसेन बोल्ट को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश के नवगठित राज्य की राजधानी का नाम क्या है फ्रेंड? तो देखिए आंध्र प्रदेश की नवगठित राज्य की राजधानी जो है वो है अमरावती। ए राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। नवगठित की बात किया जा रहा है मतलब न्यू राज्य की बात, सॉरी न्यू राजधानी की बात किया जा रहा है तो वो अमरावती हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, एम्पियर डैश की इकाई है। राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होता है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो डी राइट आंसर है एन बी रमन्ना को नियुक्त किया है, ध्यान रखिएगा आप सभी। एन बी रमन्ना को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पुरुषों और महिलाओं की पूर्ण समानता की गारंटी देता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे अनुच्छेद चौदह। फिर अनुच्छेद चौदह जो है ये भारतीय संविधान का एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद है जिसमें कि पुरुष और महिलाओं की पूर्ण समानता की गारंटी देता है।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि सत्रिया निम्न में से किस राज्य की प्रसिद्ध नृत्य नाटक प्रदर्शन कला है? नाटिका प्रदर्शन कला है। तो डी राइट आंसर है असम की है, ध्यान रखिएगा। देखिए सत्रिया जो है ये एक शास्त्रीय नृत्य है जो कि असम की ये नृत्य है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा वित्त आयोग की जिम्मेदारी नहीं है फ्रेंड? इनमें से कौन सी जो है फ्रेंड वो वित्त आयोग की जिम्मेदारी नहीं है? सबसे पहले आप ये समझ लीजिए वित्त आयोग की जिम्मेदारी क्या क्या है। संघ और राज्य सरकारों के वित्त की स्थिति का मूल्यांकन करने के लिए ये वित्त आयोग की जिम्मेदारी है। संघ और राज्यों के बीच करों के बंटवारे की सिफारिश करना यह भी वित्त आयोग की जिम्मेदारी है। राज्यों के बीच इन करों के वितरण का निर्धारण करने वाले सिद्धांतों को रखना यह भी वित्त आयोग की जिम्मेदारी है। नहीं है क्या? ऑप्शन नंबर डी कि केवल भारत के समेकित कोष की सभी व्यय से संबंधित खातों का लेखा जोखा करना यह वित्त आयोग की जिम्मेदारी नहीं होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस शस्त्र में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय राज्यों के प्रति अपनी नीति घोषित की? ए राइट आंसर है नागपुर शस्त्र में की थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड कि निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के थक्के के लिए आवश्यक है? सी राइट आंसर है थ्रोम्बोकिनेज जो है फ्रेंड ये एंजाइम रक्त के थक्के के लिए आवश्यक एंजाइम है। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड की राजधानी क्या है? तो आपसे को भली बात ही पता होंगे कि नागालैंड की राजधानी जो है वो है कोहिमा। बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत की एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? तो डी राइट आंसर है पिनाका। फ्रेंड पिनाका जो है भारत की मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है। Option number D right answer है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा निवेश रुझान मॉनिटर रिपोर्ट जारी किया जाता है? तो ये किया जाता है यूनिस्टेट द्वारा, ध्यान रखिएगा आप सभी। सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है? तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटल लैंग्वेज जो है वो कौन सी है? सी प्लस प्लस है, ध्यान रखिएगा आप सभी। C plus plus object oriental language है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस नगर में जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था? तो यह निर्माण कराया गया है राजगीर में। डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, पटना स्थित गोलघर का निर्माण कब किया गया था फ्रेंड?
तो ए राइट आंसर है सत्रह सौ छियासी ईस्वी में किया गया था। सत्रह सौ छियासी ईस्वी में पटना में स्थित गोलघर का निर्माण किया गया था। तो चलिए आज के इतना ही। आज के इस लेक्चर में हमसे कुल फिफ्टी क्वेश्चन कवर किए। आज के सेट के सलाह आपसे को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा।